इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महिंगा बढ़ सकता है बहुती दिल्चस मैच होना चाहिए ये अब दो फ्लेडित ज़नीजंदो बेदे बीकींदोर विल्णीं टीम ने कमर्क कर्शगों के हर सोब राव ने जार अफ्ला आउओ आउड पलगवित नियुक्ति इस सब्सक्षर साइव शाया चाहिए जाई तब तयार इनिंग की पहली गेंद के लिए वील्डर है कवर पर गेंद बस अपना पसंदी था और से गेंद बस ही कर रहे है अपने बास नहीं है आप नामा कपता नहीं तेरे फिल्डर टीज कच के ताहरे के अंदर इस पिछ पर शोट पिछ गेंद बस ही करना का भी अच्छा विटल कुछेगा और दूसरे शोट में भी देज के इंद बास को ही में आ जा रहा है वह बहुत ही बहतरीन कपतानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हैं जो मदद इसके इन पास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा भीमी गेंद का अच्छा उप्योग कर सकते हैं स्पिच पे चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी जायज है वल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए प्रहट अपनी बास दोग्ची का सामना करने का सामना कर दोग सामना करने का दोग्ची का ले पत्राए गेष विए बोलन को अपनी लाइन एंड लेंस सब्टीक रखी होगी इस पील के साथ वील्डर है कवर पर गैन बास अपने पसंदीदा छोर से गैन बास ही कर रहे हैं बोलन को अपनी लाइन का ठ्यान रखना होगा बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिलजस्प होगा अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा जब जादा फीरर्स बाउंडरी की रक्षा कर रहे हो ना तो बल्ले बास को सिंगल्स तोपें दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मान। अच्छी रणिमें टूइंड विकिन्स अच्छी रर्णिमें टूइंड विकिन्स इस आग्रामक फील्ड के साथ तो बहुती सूचबूच और नियन त्रड के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ अपनी चत्राई से बज़ाएं बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए बहुती बेदरीन कफटानी यहाँ इसे कहते है होमवक करके आना विछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई किये है व्लास कुछ विछले के दुलाई किये है विछले कुछ कर दुलाई विछले कुछ विछले को विछले कुछ विछले कारीच चौकर पहत्रीन बनलेबादी बनलेबाद दौरा वोविता फिल्ट के हाथ में दोई रचे वोल जेखें जो भोल जेखो वोल बना लेज़़ा पहले बना लेता बाररी बना ले लेज़ा बाले बास अब इतने वे पहनी गें कि यारिए के रचेक्ट शिख़़ए नस्ति अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर पीडर लगाया गया है बहुत ही भाकेशाली रहे वहाँ, बिस्ट कर रहे, बहुत ही बड़ी आगेज़ बादी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहाँ, यह शॉट खिलने की कि लगता है अपनी काफरी तक हो बैठे सब्सक्राइब काफ़ी जरूरी है सीधा फील्टर के हाथ में कोई हर्टाइब जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है अपको कितने चक्चे मारेंगे इस ओवर में इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियन्तरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ हलारान तेजी से लेते हुए इन दोनों की आज इतनी पहतरीन रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक एक्स्ट्रा रण चुराने से क्याप में खेल दिया है दो रण की कोशिश होगी यहाँ सिंगल्स और डबल्स लिमिटेट ओवर्स फॉर्माट में काफी जरूरी है इन दोनों की आज इतनी पहतरीन रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक्स्ट्रा रण चुराने से अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए केन बाज ने डीप एक्स्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगाया है खेल दिया है गाप में और ये एक राए गेंदबस अपने पसंदीदा छोड़ से गेंदबस ही कर रहे हैं अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरिट एंड होगा अभी तक का खेल देखके लग रहा है कि ये पिच दोनों बाटिंग और बोलिंग के लिए परियाफ्ट है दोरन का कॉल ये तो उचीत है कि रफटार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में अंतिम ओवरो में बल्ले बाजी टीम को विकेट जरूर हाथ में रखनी चाहिए ये बढ़िया रने अद्बुत रने नजाकत से खेला एक रन के लिए आत्म विश्वास भरिया पी लेगन अंपायर ने ना करा भरिया जनिम दोनों बल्ले बाजों की विकेट के बीच दूसरे छोर से स्पिनर का अगमन इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ गेन बाज ने डीप एक्स्ट्र कवर पर भी एक फील्डर लगाया है बल्ले बाज यहां कापी आकरमक मूड में लग रहे हैं बढ़ी अच्छी पार्टिंग फॉर्म में लग रहा है बल्ले बाज गेन बाज अपने पसंदीदा छोर से गेन बाज ही कर रहे हैं पोटी पड़िया शॉट पोटी बड़ा जिख जाने जाते हैं यह बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए जब फॉल फ्लों में खेलते हैं तब इकी बल्ले बाज ही देखने लायक होती है तेज गेन बाज को लाया गया है दूसरे छोर से पॉइंट पर फील्डर लगाया है कप्तान ने पहला रन तेजी से दोटे हो दूसरे रन में खोशिश होना चाहिए यहां बहुत ही बड़िया साजेदारी के इन बाजो को विकेट लेना ही होगा अगर इस मैच में बरकरा रहना चाहते हैं बड़िया के बाज बाज एक लंबा रस्ता देकर पवेलियन क्यों और जाते हुए बल्लेबाज अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए चलिए देखते हैं के अगली गेंग स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी अगली गेंग इसे फर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फर्म फिस लाइफ वह क्या बात है यह रही पारी की आखरी गेंग आपके सामने गेंग बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बास के अंग्र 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 बोलर को अपनी लाइन एंड लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बन लेवाज नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार वाँ भाँ वाँ वाँ विस फोट अगेंद बजी पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं ये इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारे के काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों न हो इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बहुत ही आकरामक बल्ले बास है ये विशो क्रिकेट में उठा के केल दिया है गैप में गई और ये पहतरीन चोका फील्ड में बदलाओ पहतरीन बल्ले बासी बल्ले बास दौरा पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं ये इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद उठा के क्यों दिया है शांदार बल्ले बासी और ये चेरन हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे हैं कि दर्शक भी इसमें शामिल है क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है चलिए देखते हैं अच्छा बल्ले बास का बल्ला आगुकलता हुआ इस भोटक बल्ले बासी के इन बास को संकेत देते हुए जहां चाहूँगा वही मारूँगा लाजवाब प्लेसमेंट फील्डर तो वहाँ दर्शक बने रहे बे बहुत लै में नजर आ रहे हैं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गिन बाजी करनी होगी यहां पूरी तरह मिस्स किया वहाँ गेम की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां इनको बैटिंग करते देखना दर्श यह निये है अब पता नहीं भाईया यह गिन कहा जाएगी धबाकेदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन दोनों बल्लेबाज द्वारा अपनी टीम को काफी बजबूच थिती में लाके रख दिया है नोंने इसा लगता है खेल को देखा ही नहीं वहाँ नियुराज लग रहे है वहाँ नियुक्त आने ये तो अग्या पुश्किस मत समझें जो अब बिक्रीज पे ही खड़े है शांदार काम फील्डर दोरा बड़ी आक्शन द्रेक्शन पावर प्ले की समापती और अब फील्डिंग टीम दो से अधिक फील्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं काफी तेज दौर नगाई है पहले रन के लिए यहाँ हमेशा दूसरे रन की तलाश में यहाँ दोनों बल्ले बाजों की विकट के बीच अच्छी रनी मेट्वी इंद विकट्स बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है बल्ले बाज ने गेंद बाजी को सधारन मना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा और दूसरे शोर पे भी तेज गिनबास को ही लाया जा रहा है बोलर को अपनी लाइन एंड लेंच सर्टीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ क्याप में खेर दिया है दो रन की कोशिश होगी है दोनों बल्ले बाजों की विकट के बीच हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है पहतरीन बल्ले बाजी बल्ले बास द्वारा वाह बड़ी ही तेज गती की गें थी टीप पॉइंट पर फील्डर लगाया है कप्तान ने गें बास बल्ले बास के पास गए और कहा कि आज आपका बागया अच्छा है और बल्ले बास का कोई मन नहीं है उनसे मू लगने का ये गें तो लगी होगी काफी अनकॉंफरिबल लग रहे हैं डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर मौझूद बहुत ही अच्छा अर्दशा तक काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे फील्ड में बदलाओ क्या रोममांचक मैच चल रहा है दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे है एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे चीवी की आँखों की तरह हो चुकी है गेंदबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का प्तौर की टेंगे झाल बहुत है झाल बहुत ह्पाज़न अरो